हाय फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं General_Management की क्लास फोर्टीन के बारे में। ये हमारी चौदहवीं क्लास होगी और यहाँ पर आज हम बात करेंगे एमसीक्यू की General_Management की, ठीक है, यानी कि एक शब्द में उत्तर की, वन वर्ड आंसर के बारे में। तो यहाँ पर हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है कि किसी साझेदारी संलेख में ऋण पर ब्याज के विषय में कोई बात ना लिखी हो तो ऋण पर कितने प्रतिशत ब्याज दिया जाता है। तो अगर साझेदारी में नहीं लिखा गया है कि कितने प्रतिशत लिया जाएगा तो ये छः प्रतिशत होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि अभिप्रेरणा व्यक्ति व्यक्तियों की दशा का वह समूह है जो निश्चित उद्देश्य की पूर्ति के लिए निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है। यह कथन किसका था? तो ये वुडवर्थ का कथन था कि अभिप्रेरणा क्या करती है, व्यक्तियों की दशा का वह समूह है जो निश्चित उद्देश्यों की पूर्ति के लिए निश्चित व्यवहार को स्पष्ट करती है। नेक्स्ट यहाँ पर है ब्रूम ने अभिप्रेरणा का कौन सा सिद्धांत प्रतिपादित किया है? तो ब्रूम ने अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत प्रतिपादित किया है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि जहाँ पर प्रबंध का कौशल उच्च स्तर पर होता है वह क्या संभावना बनती है? तो वहाँ सतत विकास की संभावना बनती है जहाँ पर प्रबंध यानी मैनेजमेंट का कौशल उच्च स्तर पर होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि मतलब कि मैनेजमेंट में क्या हो, जो स्किल है, जो लोग वर्कर्स हैं उनको क्या हो, उनका जो स्किल है वो उच्च स्तर का हो, तो वहाँ पर क्या होता है, सतत विकास की संभावना बनती है। ये सारे आपको सिंपल हैं, आप लोग खुद से पढ़ेंगे तब भी आप लोगों को समझ में आ जाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ है उपभोक्ता संचालित विचारधारा में सर्वोपरि किसे माना जाता है? तो उपभोक्ता संचालित, उपभोक्ता कौन होता है, कंज्यूमर, ठीक है। तो इसमें विचारधारा में सर्वोपरि माना जाता है उपभोक्ता को यानी कंज्यूमर को, जैसे हम कस्टमर भी बोल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर है नेक्स्ट कि नौकरशाही सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो नौकरशाही सिद्धांत का प्रतिपादन मैक्स वेबर ने किया था, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि स्टॉक क्या है। अगर हम बात करें तो स्टॉक एक चालू संपत्तियों का एक भाग है, ये आपको याद रखना है, ठीक है, कि स्टॉक क्या है, तो चालू संपत्तियों का एक भाग है, यानी कि करंट जो हमारी असेट्स हैं उनका एक भाग है। यहाँ पर नेक्स्ट हम बात करेंगे तो यहाँ पर है कि उत्तरदायित्व और प्राधिकार में संतुलन क्यों आवश्यक है। अगर यहाँ पर हम बात करें तो उत्तरदायित्व और प्राधिकार में संतुलन आवश्यक है संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि प्रबंध का संबंध किससे है। अगर बात करें हम यहाँ प्रबंध के संबंध की तो संगठन के विकास के साथ मानवीय व्यवहार से प्रबंध का संबंध है, यानी मैनेजमेंट का संबंध किससे है, तो संगठन के विकास के साथ मानवीय व्यवहार से।
यहाँ पर नेक्स्ट है कि ख्याति क्या है, तो एक स्थायी और अमूर्त संपत्ति को ख्याति बोलते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर है कि खातों की प्रबंधन को क्या कहा जाता है, तो प्रबंधकीय लेखांकन कहा जाता है खातों के प्रबंध को, ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि खातों के प्रतिबंध को क्या कहा जाता है, तो प्रबंधकीय लेखांकन, ये प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया था। नेक्स्ट यहाँ पर है कि किसी कर्मचारी का वेतन रोकना किस प्रकार की अभिप्रेरणा में आता है, तो ये ऋणात्मक अभिप्रेरणा में आता है, किसी कर्मचारी के वेतन को रोकना, ये भी क्वेश्चन जो है इम्पोर्टेंट है, ये आपसे पूछ सकते हैं। तो ये क्या है कि ऋणात्मक यानी निगेटिव अभिप्रेरणा है, अगर किसी कर्मचारी के सैलरी आप उसको उसके टाइम पर नहीं देते हैं और डिले करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है कि सभी पक्षकारों को वास्तविक परिणामों से अवगत कराना किसका सिद्धांत है, तो ये लेखांकन का सिद्धांत है, सभी पक्षकारों को वास्तविक परिणामों से अवगत कराना। और नेक्स्ट यहाँ पर है कि अंश या शेयर कितने प्रकार के होते हैं, तो ये दो प्रकार के होते हैं, समता साधारण अंश व अधिमान और पूर्व पूर्वाधिकार अंश, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, समता या जिसको साधारण अंश व अधिमान बोलते हैं, और दूसरा यहाँ पर है पूर्वाधिकार अंश, तो ये दो प्रकार के अंश या शेयर होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है कि प्रशासन के ढांचे का निर्माण किस प्रकार की प्रणाली द्वारा होता है, तो पद सोपान प्रणाली द्वारा प्रशासन के ढांचे का निर्माण होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मध्य प्रदेश में ये जो Group2 SubGroup4 का एग्जाम है, Labour Inspector वगैरह, स्टेनो टाइपिस्ट असिस्टेंट ग्रेड 1 3 की वैकेंसी है, इसके अंतर्गत आती हैं और भी अन्य पोस्ट पर, तो इसके लिए 300 MCQ previous year exam paper पर बेस्ड है। मैंने इसकी सीरीज़ कंप्लीट करी है, तो आप लोग उसको ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, ठीक है। इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको 300 क्वेश्चन मिल जाएंगे और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर बेस्ड है, तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। आप इनको दो चार बार पढ़ लें तो आपको एक आइडिया लग जाए किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं और इनसे रिलेटेड ये जो टॉपिक हैं वो आपको उनसे रिलेटेड पढ़ लेना है और उन्हीं टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, ठीक है। और साथ में कंप्यूटर अगर आप कंप्लीट करना चाहते हैं, कंप्यूटर के भी 25 क्वेश्चन आते हैं Group2 SubGroup4 में, और भी अन्य एग्जाम में कंप्यूटर पूछा जाता है, तो इसके 1000 प्लस एमसीक्यू की सीरीज़ कंप्लीट है। ये भी आप लोग इसमें मतलब 1000 प्लस एमसीक्यू आप लोगों को ये ई बुक के माध्यम से आप लोग कवर कर सकते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में मिल जाएंगे इसमें। और ये भी प्रीवियस ईयर एग्जाम पर पेपर पर बेस्ड क्वेश्चन है, और जितने भी एग्जाम हैं आपके जिसमें कंप्यूटर एक सब्जेक्ट है उसके लिए भी आपकी इससे प्रिपरेशन हो जाएगी, क्योंकि कंप्यूटर के जो क्वेश्चन हैं ये आपके थोड़े से इजी, मॉडरेट और हाई लेवल के पूछे जाते हैं। जैसे एम एस ऑफिस के जो वर्जन है 2007, 3, 16, 13 उससे पूछ लिए जाते हैं, और बाकी जो शॉर्टकट कीज़ वगैरह हैं और भी जो इनपुट आउटपुट डिवाइसेस और इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं कंप्यूटर के, वो सब इससे कवर हो जाएंगे, ठीक है। और ये आप 1000 क्वेश्चन कर लेंगे तो एज इट इज़ ये क्वेश्चन मतलब बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि एज इट इज़ क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं।
चलिए यहाँ पर हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस की। इसमें हमारा क्वेश्चन है कि उर्विक के अनुसार संगठन के कितने सिद्धांत हैं। अगर हम बात करें तो संगठन के आठ सिद्धांत होते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पर है कि लूथर गुलिक के अनुसार संगठन के कितने सिद्धांत हैं, तो लूथर गुलिक के अनुसार दस सिद्धांत हैं संगठन के, और उर्विक के अनुसार आठ सिद्धांत हैं, ठीक। नेक्स्ट यहाँ पर है कि किसी लक्ष्य अथवा लक्ष्यों के समूह की ओर निर्देशित क्रियाओं में संतुलन बनाए रखना क्या कहलाता है, तो ये नियंत्रण कहलाता है। संतुलन बनाए रखना क्या होगा, नियंत्रण, जिसको हम क्या बोलेंगे, प्लानिंग, ठीक, कंट्रोल, सॉरी यहाँ पर कंट्रोल होगा, ठीक है, नियंत्रण जिसको हम बोलते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट यहाँ पर है कि सामाजिक मनोवैज्ञानिक संगठन किस प्रकार के संगठन है, तो ये अनौपचारिक सामाजिक मनोवैज्ञानिक संगठन अनौपचारिक संगठन होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर है कि रचनात्मक कार्यात्मक संगठन किस प्रकार के संगठन के भाग हैं, तो रचनात्मक और कार्यात्मक संगठन औपचारिक संगठन के भाग हैं, ये आप दोनों याद रखना। नेक्स्ट यहाँ पर है कि संगठन का अर्थ कर्मचारियों की व्यवस्था करना ताकि कार्य और उत्तरदायित्व के उचित विभाजन द्वारा निर्धारित उद्देश्यों को सरलतापूर्वक प्राप्त किया किया जा सके, किसका कथन है, तो ये जो कथन है ये जॉन एम गॉस का कथन है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये आज के एमसीक्यू की सीरीज यहीं कंप्लीट करते हैं और नेक्स्ट हम बात करेंगे अन्य इंपॉर्टेंट टॉपिक और कुछ एमसीक्यू के बारे में। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।